हो सकता है आप अभी Chemistry में बिलो एवरेज कॉन्फिडेंस के साथ चल रहे हो, या मे बी फिजिकल, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक में से कोई एक पोर्शन बहुत वीक हो, या मे बी आपने अभी तक प्रिपरेशन स्टार्ट भी ना की हो, जीरो लेवल पर हो। कोई भी प्रॉब्लम हो, इस वीडियो में हर एक प्रॉब्लम रिलेटेड टू Chemistry का वन स्टॉप सोल्यूशन है। सो इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक देखिए और जानिए कि कैसे आप स्क्रैच से, जीरो से अपने sure shot 60 marks secure कर सकते हैं JEE Main 1st attempt में, और वो भी by the end of the December. एक कंप्लीट प्लान आपके पास होगा जहां पर क्या हर एक चैप्टर को कैसे करना है, कब करना है, एंड then revise करने का बेस्ट तरीका क्या होना चाहिए, हर एक बात इस वीडियो में डिस्कस की गई है। सो फोकस शुरू कर लीजिए, सो कॉन्सेंट्रेट कीजिए और ध्यान से सुनिए। एंड हाँ, एटीन्थ को, 18th Nov को अनअकैडमी जेईई चैनल पर कुछ बहुत बड़ा होने वाला है, कुछ बहुत ही बड़ा बिग रिवील है। So you can't afford to miss that event. इसी वीडियो के नीचे लिंक है, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए और अपने दोस्तों से भी ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। आगे बढ़ने से पहले हम चाहेंगे कि आप कमेंट्स में जाकर के पहले कमिटमेंट दें, पहले एक प्रॉमिस दें कि yes I can and I will, मुझे पता है कि मैं कर सकता हूं और अभी से मैं शुरू करूंगा, मैं करके दिखाऊंगा। जब तक आप ये प्रण नहीं करेंगे तब तक बात नहीं बनेगी। जब भी प्रोक्रेस्टिनेशन आपके सामने आएगा आप तभी उसे बीट कर पाएंगे, जबकि आपको याद आएगा कि यस आपने कमिटमेंट किया था और आप पीछे नहीं हट सकते, राइट। तो चलिए आगे देखिए, 10 चैप्टर जो आपके 63% का वेटेज रखते हैं वो यहाँ पर स्क्रीन पर दिख रहे हैं। इन्हीं 10 चैप्टर को हमें टारगेट करना है। मैं बताने वाला हूं कि कैसे पढ़ना है, कब पढ़ना है और क्या क्या topics पढ़ना है, रिवीजन कैसे करना है, उसके रिसोर्सेज भी, राइट। तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं जनरल ऑर्गेनिक Chemistry सबसे ज़्यादा हेवी वेटेज के साथ, then chemical bonding, DNA, block coordination, compound, ये सब दिखाई दे रहे हैं। 10 चैप्टर 63% और 63% वो स्कोर है जो कि 2023 तक के अगर हम कट ऑफ की बातचीत करें तो 2023 तक में एवरेज मार्क्स अगर 65 के आसपास हैं Chemistry में तो 99 परसेंटाइल श्योर हो जाता है। तो यहाँ पर हम सिर्फ और सिर्फ sure shot 60 की बात नहीं कर रहे, हम क्लोज टू 99 परसेंटाइल की भी बातचीत कर रहे हैं। तो और ज़्यादा अपने अंदर जो आप, अ, पॉजिटिविटी भर सकते हैं, एनर्जी भर सकते हैं कि यस आप डेफिनेटली आप करके दिखाएंगे। हर एक चैप्टर में कैसे पढ़ना है, best resources, approach, important topics, सारी चीज़ें हम डिस्कस करने वाले। When to study ये वीकली प्लानर से मिलेगा और रिवीजन कैसे करना है साथ साथ बता रहे हैं। देखिएगा ये तीन sessions one of the most, uh, helping sessions में से एक है। कोई भी बच्चा जो अपने जीओसी के ऑर्गेनिक Chemistry के कॉन्फिडेंस को जीरो पर या बिलो जीरो पाता है, वो इन सेशंस को लगाएगा और अनबीटेबल बन जाएगा ऑर्गेनिक Chemistry में। जो फील, जो ऑर्गेनिक की जो, जो कॉन्फिडेंस आपको चाहिए वो यहाँ से मिलने वाली। इस साल जीओसी के 3 सेशंस बनाए गए, ध्यान में रखते हुए कि इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स अच्छा करने के लिए बेसिक्स का एक बिल्कुल अलग सेशन, then जो बीच के कॉन्सेप्ट्स एप्लीकेशन वाले वो यहाँ पर, और एक कंप्लीट सॉल्विंग वाला एक सेशन अलग से।
इन तीन सेशंस को लगाने के बाद हो ही नहीं सकता कि जी ओ सी क्या, आप ऑर्गेनिक के किसी भी तरह के कॉन्सेप्ट को सीखने लायक बन जाएंगे, कॉन्फिडेंस ही आपका इतना ज़्यादा हाई हो जाएगा। तो मिस मत कीजिएगा इस सेशन को, ये आपका बेस्ट रिसोर्स है। एंड देन रिवीजन करना है, पीवाईक्यूज को एज अ मॉक बनाइए बीस्ट केमिस्ट एलिमेंट्स वाले चैनल पर, ये JEE nexus चैनल है, ये बीस्ट केमिस्ट एलिमेंट्स वाला चैनल, इस पर आपको कोर सीरीज पीवाईक्यू की मिल जाएगी, जहां पर कि 2019 से 22 के अलग से सॉल्विंग हो रही है, 23 और 24 के हम बाद में करेंगे एग्जाम के पास में ब्रशअप करने के लिए। और जब आप सॉल्विंग कर रहे हैं मॉक टेस्ट के रूप में सॉल्व कीजिए, ये सीरीज वहां पर चल रही है, ऑलरेडी 2-3 चैप्टर के हो चुके हैं, कंटिन्यूसली और चैप्टर के वीक बाय वीक चल रहे हैं। तो आप जैसे जैसे चैप्टर करते जाते हैं वैसे वैसे यहाँ पर पीवाईक्यूज लगाइए। पीवाईक्यूज तो है ही है, उनको मॉक के रूप में लगाइए। देन अलग से मॉक टेस्ट भी है, एथर मॉक टेस्ट के नाम से, जो कि हम आपको हर एक चैप्टर के लिए दे रहे हैं, वीकली दे रहे हैं। इनफैक्ट 2 चैप्टर एक वीक में हम करते हैं। तो आप, आपके पास एक बेस्ट रिसोर्स हो गया रिवीजन का, पीवाईक्यूज का, मॉक देने का, डन। अब बॉन्डिंग की बात करें, इस साल का वन शॉट और भी ज़्यादा डिटेल्ड है, जा करके उसी को 1.25, 1.5 पर देखने की कोशिश कीजिए, राइट। और सारे topics कवर कीजिए जो सबसे इंपॉर्टेंट topics है, VSEPR और MOT, इसे मिस नहीं कर सकते। इनको तो बहुत अच्छे से करना है क्योंकि यही सबसे ज़्यादा स्कोर दिलाएंगे। Followed by PYQ series आपकी कोर की, जो आपको सपोर्ट कर रही है बैकएंड पर, रिवीजन स्ट्रॉन्ग करने के लिए, PYQs का आइडिया देने के लिए मॉक के रूप में बट कीजिए। 2019 से 22 वाले हो चुके हैं, 23 और 24 वाले आगे हो गए एग्जाम के पास, पास में। पैरेलली आपको पता है साथ साथ मॉक टेस्ट भी अवेलेबल है। अब एक बहुत बड़े रिवील की बातचीत कर दी जाए, 18 को अनअकैडमी जेई पर बहुत बड़ा रिवील है, अगर आपने मिस कर दिया तो आप बाद में दुखी हो सकते हैं, तो मिस मत कीजिएगा किसी भी हाल में। नोटिफिकेशन बेल अब भी के अब भी जा करके सारे काम छोड़ करके ऑन कर लीजिए, यकीन मानिए this is something you really need और आपको पता होना ही चाहिए। जरूर देखिएगा क्या बताया जा रहा है और नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक डाली हुई है। Then comes to, then we come to D and F block and coordination, दो और चैप्टर जो कि हमारे टॉप 10 चैप्टर्स के सबसे ज्यादा स्कोरिंग चैप्टर्स में से हैं, शुरू के 4 चैप्टर्स में से हैं। तो यहाँ पर हमने डी एंड एफ ब्लॉक को 3 सेक्शन में पढ़ा हुआ है, NCERT data, reactions, F block, जिसमें कि ये दोनों पार्ट सबसे ज्यादा स्कोरिंग है, मिस नहीं कीजिएगा। ये वाला पार्ट भी है बट डेटा बेस्ड है, आप इतना तो गारंटी कि आप एक बार अगर लेक्चर में साथ साथ बैठ गए इस सेक्शन को भी आप बहुत अच्छा करके ही उठेंगे। वन सिटिंग वाले चैप्टर से ये एक बार बैठे खत्म करके निकले, बिल्कुल भी ये वो चैप्टर नहीं है कि जिनके बारे में आप ये कहो कि यार इन चैप्टर को करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है, ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। एक सिटिंग चाहिए बस, वही 4-5 घंटे में क्लास के साथ साथ सब फिनिश हो जाएगा। स्पीड मत देखिए, ये आप 1.25 और 1.5x करके ना कई बार अपना काम बढ़ा लेते हैं, तो मत कीजिए, आप चुपचाप बस सेशंस को साथ साथ लगाइए। एंड टू एंड सेशन लगाया, दी एंड हो गया चैप्टर का।
हर एक बात इतनी ज़्यादा डिटेल में अच्छे से बताई हुई है। Then comes to, then we come to coordination compound, one of the most important chapter, but इसमें वीबीटी एंड सेफ्टी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। बेसिक topics लाइक नॉमेनक्लेचर की बात कर ले, वर्नर थ्योरी की बात कर ले, वहाँ से भी क्वेश्चन दिख जाएंगे एक दो एक दो, बट यहाँ से ज़्यादा दिखता है और वो भी रिपीटेटिव टाइप के। तो ये हो गया कि सारे रिसोर्सेज पा, पास में है, कैसे पढ़ना है, किन topics को पढ़ना है, सारी बातें हो गई। पी वाई क्यू सीरीज चल रहा है, कोर सीरीज फॉलो करते रहिए उसको, तो रिवीजन डन है। Then we come to weekly planner, जिसमें कि वीक वन में 16 से 23 नवंबर में आपको ये टारगेट दिया गया। यही सबसे इंपॉर्टेंट वीक है आपका, क्योंकि यहाँ पर सबसे बड़ा आप इनर्शिया खत्म करने वाले, इनर्शिया ही ना यार Chemistry नहीं हो रही है, कैसे करें, जीरो से कैसे स्टार्ट करें, कैसे कैसे खत्म करें, किस प्लान के साथ चले, क्या टारगेट लेके चले। एक बार इस वीक को के काम को आपने कर दिया, आप अनस्टॉपेबल बनने वाले हैं। सेकेंड वीक करने के बाद अनस्टॉपेबल ही नहीं, अनबीटेबल बनने वाले हैं। ये दो वीक है सबसे इंपॉर्टेंट और चार सबसे बड़े चैप्टर निपटाएंगे आप तो कर डालिए। आगे के वीक का डिस्कशन डिटेल में हमारे फेवरेट विशाल सर करने वाले हैं। वहां पर आप देखिएगा, यहां पर आप देखिएगा वीक थ्री में revision of first and second week ये भी एडेड है, मतलब रिवीजन की भी बातचीत होने वाली है। चलिए so over to Vishal sir, जो कि आगे का सारा डिटेल बताएंगे, हाइड्रोकार्बन, पीरियोडिक प्रॉपर्टीज, इन सबको कैसे पढ़ना है, कैसे कंप्लीट करना है, सब कुछ। Over to Vishal sir.
So hello students, तो जिस तरह से आपको मोहित सर ने गाइड किया है प्रॉपरली, अगर आप उसको बहुत ढंग से फॉलो करते हो तो जो भी आपका डिजायरेबल रिजल्ट है वो आप ज़रूर पा सकते हैं। बट कंडीशन यही है कि अभी तक अगर आपकी प्रिपरेशन ख़राब रही है, बहुत कच्ची रही है, तो आपको ये जो रिमेनिंग डेज हैं इसमें काफ़ी ज़्यादा फोकस्ड रहना पड़ेगा और काफ़ी ज़्यादा अपने आप को पुश करते हुए एक्स्ट्रा एफर्ट्स मारने पड़ेंगे। ठीक है, तो अभी बस फर्दर और भी जो चैप्टर्स हैं उनके बारे में मैं आपको थोड़ी अपनी राय बता देता हूं कि किस तरह से अगर आप प्रिपरेशन करोगे तो वो आपके लिए अल्टीमेटली इफेक्टिव साबित होने वाला होगा। अब देखो, आपने अगर दो साल ठीक से पढ़ाई करी है तब तो अभी आपको जो करना चाहिए वो है प्रॉब्लम सॉल्विंग। आप जेईई मेंस के प्रॉब्लम सॉल्व करो, थोड़े बल्क में प्रॉब्लम सॉल्व करो, बिकॉज जेईई मेंस के प्रॉब्लम्स जो है वो कंपैरेटिवली क्वेश्चन वाइज आपको डिफिकल्ट नहीं लगेगा, उसमें थोड़े कैलकुलेशंस होंगे तो आपको थोड़ा फोकस्ड रहना पड़ेगा, थोड़ा केयरफुल रहना पड़ेगा। तो अगर आपने ठीक से पढ़ाई कर ली है तब तो आपको कोई ऐसा नहीं है कि सिर्फ हाई वेटेज पढ़ना है या ऐसा पढ़ना है, ये टॉपिक छोड़ सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। आपने अगर सब पढ़ा हुआ है तो अभी आपका समय आ चुका है, आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस करिए ढंग से और थोड़ा बल्क में करिए, जिससे आपको वो गिवन टाइम में उन क्वेश्चंस को एक्यूरेटली बनाने का जो स्किल है वो धीरे-धीरे आ जाए।
अब मैं थोड़ी बात करूंगा उन बच्चों के बारे में जिनकी प्रिपरेशन अभी बहुत अच्छे से नहीं हुई है और वो एटलीस्ट 60 मार्क्स चाहते हैं Chemistry में। और 60 मार्क्स अगर आप दो ढाई महीने पढ़ के ले आएंगे तो ये बुरे नंबर तो नहीं है, ये तो काफ़ी ढंग के नंबर ही माने जाएंगे आपके लिए। लेकिन उसके लिए थोड़ा आपको रियलिस्टिक होना पड़ेगा, आपको समझना पड़ेगा कि यार एक्चुअल में जो मैं कर रहा हूँ ये सच में इससे कुछ आउटपुट आने वाला है या नहीं। ठीक है, तो चलो मैं कुछ चैप्टर्स के बारे में बताता हूँ, जैसे हाइड्रोकार्बन्स हो गया, एल्डिहाइड कीटोन्स हो गया, कार्बोक्सिलिक एसिड, ये ऑर्गेनिक रिएक्शंस में आते हैं ये चैप्टर्स। तो इसको करने का क्या सही तरीका हो सकता है? देखो, पहले तो मैं बताता हूं गलत तरीका क्या है। गलत तरीका यह है कि आप जाएं, एनसीईआरटी उठाएं और बस रिएक्शन रटना शुरू कर दें, बिना कुछ जाने समझे इधर उधर शॉर्ट ट्रिक्स लगा लगा के रिएक्शंस रटना शुरू कर देंगे तो मुझे नहीं लगता आपका काम बन पाएगा। तो क्या सर एडवांस लेवल की पूरी रिएक्शन मैकेनिज्म पढ़ के बैठे हैं उसके लिए? नहीं, ऐसा भी नहीं है, इतना समय नहीं है अभी आपके पास। आपको एक्चुअली में ना बेसिक रिएक्शन मैकेनिज्म की नॉलेज तो होनी चाहिए, क्योंकि उसके बिना आप इतने रिएक्शन सोचे मैं मेमोराइज कर लूंगा और जाके एग्जाम में अप्लाई भी कर जाऊंगा, तो काफी अनरियलिस्टिक सी बात है ये। ठीक है, तो आप बेसिक रिएक्शन मैकेनिज्म का आइडिया लीजिए, आ, जैसे कि normal S N one reaction, S N two reaction, E one elimination, E two elimination, ये सब का आपको बेसिक नॉलेज होना चाहिए। आपको समझ होनी चाहिए कि भाई न्यूक्लियोफाइल क्या होता है, लीविंग ग्रुप क्या होता है, अटैक कैसे होता है, कौन से ऑर्बिटल में होता है, ये थोड़ी मोड़ी चीजें आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, उसके बाद, उसके बाद आप ये चैप्टर्स को पकड़िएगा। मैं एज्यूम करके चल रहा हूं कि आप जीओसी तो पढ़े ही होगे, बिकॉज विदाउट जीओसी तो आप फिर कोई चैप्टर ही नहीं टच कर सकते ऑर्गेनिक का। तो हाइड्रोकार्बन्स, एल्डिहाइड, कीटोन्स, और देखो इसमें लिखने को यहाँ पे ठीक है हाइड्रोकार्बन्स और ये एज पर एनसीईआरटी रिएक्शंस, इसका वेटेज इतना बता रहा है, इसका वेटेज इतना बता रहा है, बट ऑर्गेनिक रिएक्शंस में किसी रिएक्शन को पर्टिकुलरली किसी चैप्टर में रखना उतना सेंस नहीं बनाता, बिकॉज वही एक रिएक्शन अल्कोहल्स में भी आ सकता है, वही एक रिएक्शन एल्डिहाइड्स में भी आ सकता है। ठीक है, तो आपको अल्टीमेटली ऑर्गेनिक अगर करनी है, ये रिएक्शन वाला पार्ट करना है, क्लास ट्वेल्थ की एनसीईआरटी पूरी आपको करनी पड़ेगी, बट समझ के पढ़ो, या मैं बोलूं समझ के याद करो। अगर आप ये काम करते हो तब आप देखोगे कि हां आपसे क्वेश्चंस भी बन रहे होंगे। ठीक है, तो ये रही ऑर्गेनिक रिएक्शंस वाले चैप्टर्स की बात। अभी जो अगले दो चैप्टर आपको बताने जा रहा हूं, पीरियोडिक प्रॉपर्टीज, एटॉमिक स्ट्रक्चर।
ये जो चैप्टर्स हैं, जो बच्चे 60 टू 65 इस तरह से अभी जीरो से टारगेट करना चाह रहे हैं, उनके लिए काफ़ी इफेक्टिव होते हैं, बहुत फ्रूटफुल होते हैं, बिकॉज इनके लिए कोई खास प्री रिक्विजिट नहीं होती। ये तो ऐसे दो चैप्टर्स हैं जो अगर आप टेंथ के बच्चे को भी अभी पढ़ाना शुरू करेंगे तो उसको भी समझ आएगा प्रॉपर। तो इसको आप क्यों ही छोड़ेंगे यार, ये तो करना ही करना है। और छोटे भी है चैप्टर्स, जैसे एटॉमिक स्ट्रक्चर, अब उसका उतना डिटेलिंग नहीं करनी है कि आप क्वांटम मैकेनिकल मॉडल मेरे लेक्चर देख रहे हो और बहुत ही ज़्यादा डिटेल में पढ़ते जा रहे हो, वो नहीं करना है यार। ऊपर ऊपर से, ऊपर ऊपर से आप अगर वन शॉट्स भी देख लेते हो तो मेंस के लेवल पे चल जाएगा, ठीक है, अच्छे से चल जाएगा। Atomic structure, periodic properties, one shots भी देख लेते हो चल जाएगा। बट हाँ, जो वन शॉट में आपने देखा, जो लिखा कॉपी में, वो दिमाग में याद रहना चाहिए, ठीक है। इन चैप्टर्स को इस तरह से पकड़िए। उसके बाद आइए आप इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री जैसे चैप्टर में। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री जो है, देखो देखकर लगता है कि यार इसमें एक नर्स्ट इक्वेशन है, एक फैराडेज लॉ है, हम याद कर लेंगे, चार चार क्वेश्चन बना लेंगे, बन जाएगा। बट रियलिटी थोड़ी अलग है, क्योंकि अगर आपको कुछ दूसरे चीज़ों का थोड़ा थोड़ा नॉलेज नहीं है तो आप इसमें फंस जाओगे। हो सकता है आपको मैं इक्वेशन लिखूं, नर्स्ट इक्वेशन, उसी पे पांच क्वेश्चन बनाऊं, पांच क्वेश्चन करने दे दूं, तो आपको वो पांच क्वेश्चन बन जाए, हो सकता है, क्योंकि वो ना आप वो पैटर्न सीख कर लोगे कि ऐसा बनता है, ऐसा बनता है, ये पुट करते हैं, ये पुट करते हैं, बन जाता है। बट अल्टीमेटली एग्जाम में, क्योंकि आपको श्योरिटी चाहिए, आप एक तो दस चैप्टर अगर करके जा रहे हैं तो आपको श्योरिटी चाहिए भाई कि ये चैप्टर से सवाल आए तो मुझे बन ही जाए। तो ये तभी बनेगा जब आप अंधों की तरह बस इस चैप्टर को रटेंगे नहीं। आपको इसके लिए कुछ छोटी मोटी चीजों का नॉलेज होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि रेडॉक्स रिएक्शंस किस तरह से चलते हैं, बिकॉज आप इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री देखोगे फुल ऑफ रेडॉक्स रिएक्शंस, कितने इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व हैं क्या है, अगर आप वही नहीं निकाल पा रहे हो तो क्या करोगे आप, ठीक है। तो ये इस तरह से थोड़ा सेंसिबली सोचना पड़ेगा, फिर बढ़ना पड़ेगा, तब जो अल्टीमेट आपका एम है वो अचीव हो पाएगा। और भी जैसे आयनिक इक्विलिब्रियम का थोड़ा मोड़ा इसमें यूज आ जाता है, कहीं कोई एसिड डाल दिया, उसमें लिखा हुआ इसका के ऑफ एसिड इज दिस, अब आपको थोड़ा ये के वगैरह के बारे में पता होना चाहिए। अब इसमें जो स्पेरिंगली सॉल्युबल सॉल्ट वाला एक केस आता है, वो एनसीईआरटी का ही केस है, मैं इधर उधर हाई फाई नहीं जा रहा, एनसीईआरटी का केस है। अब स्पेरिंगली सॉल्युबल सॉल्ट का केएसपी दिया हुआ है, अब आप बोलोगे केएसपी नहीं पता सर, तो ये नहीं, तो इसमें भी थोड़ा बेसिक आपको आयनिक इक्विलिब्रियम के टर्मिनोलॉजीज तो आने चाहिए। मैं नहीं बोल रहा आयनिक इक्विलिब्रियम पूरा चैप्टर बहुत अच्छे से साउंड होना चाहिए, नहीं, बेसिक आना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आप इसको करें। मतलब मेरा बोलने का मतलब ये है यार, ये कर रहे हैं ना, तो सुपरफिशियल लेवल पे भी कर रहे हैं तो थोड़ा समझ के करें कि कर क्या रहे हैं। अंधों की तरह क्वेश्चन बनाना फॉर्मूले में टीप टीप के, उससे अल्टीमेट काम आपका नहीं बनने वाला है, ठीक है। और उसके बाद biomolecules, biomolecules kind of independent है बोल सकते हो, बट अगर आप इसको एल्डिहाइड कीटोन्स पढ़ने के बाद पढ़ोगे, स्पेशली जो कार्बोहाइड्रेट वाला पोर्शन है, ग्लूकोज वाला पोर्शन है, तो आपको थोड़ा बेटर एक सेंसिबल टाइप्स लगेगा, आपको पढ़ के थोड़ा समझ में आएगा। और बायोमोलिक्यूल्स के लिए भी I will suggest stick to NCERT, stick to NCERT, आप एनसीईआरटी स्टिक करिए और इसके साथ आप आराम से बायोमोलिक्यूल्स को खत्म कर सकते हैं। ओके, तो बस इतना ही बताना था। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात कि 18th November there is a big reveal, जैसा कि मोहित सर ने भी आपको हिंट किया है, तो बिल्कुल आप नोटिफाई मी का जो बटन है वो आ, आप प्रेस कर दीजिए, so that you will be notified and you don't miss that big reveal on 18th November 2024। Okay, thanks for watching.